वेल्कम फ्रेंड्स तो आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरे चनल पर फ्रेंड्स आज का टॉपिक है हमारा अपने डाटा को हम हार्ड डिस से कैसे बाइंड करें अब क्यों जुरूर है डाटा को हार्ड डिस बाइंड करना तो ये सेफटी परपस के लिए होता है जैसे कई परसन हम चाहते हैं कि हमारा डाटा सिर्फ हमारी सिस्टम पर ही लॉग इन हो पाए कई बार डाटा कोई और मिस्यूज ना कर पाए कोई और उसमें से कोई इंफॉर्मेशन ना ले पाए तो इससे क्या ऑप्शन से फैदा क्या मिलता है कि डाटा हमारी सिस्टम पर चलेगा बस वो हमारे हार्ड डिस से बाइंड हो जाएगा कोई डाटा हमसे ले भी लेगा हमारी सिस्टम में से तो उसके हार्ड डिस्क में वो काम ही नहीं करेगा तो यह option मिलता कहां पर है friends हम जाते है administration configuration first option feature and option इसमें आता है general general में option मिलता है friends हमें यह fourth number पर bind data with specified hard disk आगे configuration है specify hard disk serial number तो यह option है click to get hard disk serial number तो यह देखिए serial number अपने आग आगया अब कोई अगर इस data को अपने system पर copy कर भी लेगा तो उसे क्या message शोगा can't login with current hard disk इस message को हम चेंज भी कर सकते है second इसमें option मिलता है display company list क्या उसे company का नाम शो हो तो why कर देंगे तो company का नाम तो उसे show होगा लेकिन वो login नहीं हो पाएगी message जाज जाएगा error का end कर देंगे fences option को तो उसे company का नाम भी show नहीं होगा data वाला folder वो copy कर भी लेगा हमारी system में से लेकिन उसे कुछ भी show नहीं होगा company का नाम भी show नहीं होगा तो ये option होता है hard disk bind करने का हमें help करता है कि हमारा information किसी और के पास ना पहुचे कोई हमारा data copy कर भी ले तो उसकी hard disk पे option काम ही नहीं करेगा हमारी company show ही नहीं करेगी या why कर देंगे तो show तो करेगी लेकिन वो इस company को login ही नहीं कर पाएगा thank you friends